यह चिलम जीवी है और यहां पर इसे पहले एकि मिश्वा जी का मेर्फ करूंगे एकि मिश्वा जी आपके बहुत तारीफ कर रहे थे अभी देवेंद्र जी कह रहे थे कि डिबेट में जान डल गई है एकि मिश्वा जी अगर पैनल में है तो मैं चिलम जीवी पे बोल दूँ अगर बात सनातन की है तो मैं उस व्यक्ति या उस पार्टी को आगाह करना चाहता हूं कि संद समाज इनको जब अपने चिलम में भरके इनका धुमा धुमा उड़ाएगा न चुनाओं में तो इनको पता भी नहीं चलेगा कि इनका अश्वा संद समाज नहीं चिलम में भरके संद समाज आपकी बार्टी जब धुमा धुमा उड़ाएगा पतान की माफी मांगना तो मैं कुछ नहीं अप इच्छा करता हूं ये कान पकड़ करके और ठक भी करेंगे जो सनातिक से विरोध ले रहे हैं और ऐसे पुलीन घर में जो है प अच्छा वरिश पत्रकार हमारे साथ हैं अच्छा अच्छा आपको बहुत करते हों कभी बात नहीं दे पाए जिए उन लोगों का अच्छा अच्छा जी का साथ देंगी एक मिश्या जी का साथ देंगी किस तरह का कटाक्ष था ये आपने अच्छा जी का दरसन असामी से नहीं होती आज पर जिनके बाद मेरी दिवेट इनके साथ हो लिए मेरा नमस्कार भी है और माराज भी देखे उनको भी मेरा पढ़नाव है चले ठीक है तारीफ ये बहुत कर दी आपने आप देखेंगे कि एक मिश्या जी किस तरह का विज्ण जो आपना रगते हैं चले ठीक है और यहाँ से पहले एकी मिश्वा जी का मैं रूप करूँगे एकी मिश्वा जी आपके बहुत तारीफ कर रहे थे अभी देवेंद्र जी कह रहे थे कि डिबेट वे जान डल गई है एकी मिश्वा जी अगर पैनल में है तो आप ये बताईए कि ये जो चुनावी दौर में हो रहा है चुनावी फिजा में जो शब्द निकल रहे हैं जो अच्छे खासे एक नेता हैं जिनका वर्चस कभी रहा था जो एक कही न कहीं अपने पूरी पार्टी का जनाधार लेकर चलते हैं वो इस तरह कि शब निकाल रहे हैं क्या ये सही मुझे थोड़ा समय दीजिए जाके प्रभु दार्वु दौरीना ताके मति पहले हर लेना सबसे बड़ी बात ये है कि जैसे रावण बहुत उच्छ पुलीन घराने में पैदा हुआ है लेकिन उसका बोल चाल रहन सहन बात बेवाद सब कुछ धर्म विरुद्र था ये आज यद वल्ष्व में दिख रहा है कृष्ण भगवान ऐसे थे जिनों भगवान बोलते थे आल्या वर्त के से ध्रातों की नीव रखी है मैं नाम नहीं लूगा लेकिन इसमाटीं कि ये इसके बेवाद मना के उड़ाएंगे न जिस दिन काउंटिंग होगी तब इनको पता चलेगा करें कि माफी मांगना तो दूर है कुछ नहीं अपेच्छा करता हूं यह कान पकड़ करेंगे जो विरोध ले रहे हैं और ऐसे पुलीन घर में जो है पैदा होकर के ले रहे हैं कि काशी में काशी कोरिडोर के नाम पर लाकिन मंदिरों के ढाया जावा है मंदिर तोड़े जा रहे हैं मूर्तियों तोड़े जा नहीं है आपको पता नहीं है काभू तंसमाब कहो और प्लीज एक मिश्रा जी कहले न दीजे मैं प्रमक जी से कहता हूं कि वालों को कम रखके सुप्रीम कोर्ड में आधेश दिया है कि आप अपना यह जो पलूशन पहला के बिदेग पलूशन मिश्रा जी से कहना चाहते हो इसे ना पहला आएं ठीक है एक मिश्रा साब लिए सुनिए हमारे समाजवादी पार्टी के मित्र कटारिया सर ऐसे डिवेट में बोल रहे हैं जैसे बच्पन में हमारे गाउं में जब मेला उला होता था न तो खेला आता था सरकस वह होता था आ गया आ गया वही दो चार शब दिन करना चाहता हूं कि संद समाज इनको जब अपने चिलम में भरते इनका धुमा धुमा उड़ाए गा न चुनाओं में तो इनको पता भी नहीं चलेगा कि इनका अरव मिश्राजी में कितनी बसे ले गए करपात्री महराज जी ने जब संसत का घ्राव किया गौवत्या वो रोकने के लिए इसे नहीं समझा रहा है ऐसे नहीं समझा रहा है नहीं बिल्कुल नहीं आपको पता भी नहीं चलेगा कि पक्रस्त स्ये नहीं चलेगा अपकर अब का सप संसमाथ इसकों नहीं चलेगा लगे लोकने का सप रिकार ये साथ तो बहुत मह नहीं माल लिया आप पताना अरे इस पैनल में सुनीजे तो पेंटा उन्हीं है उनकी प्रुपो सुनीजे और और इस अध्या जी आपकी चुपजाएए आपको पताई नहीं है इसलिए पसू की तरह है आप क्या पूर रहे हैं मिश्रा जी ठीक है मिश्रा जी कथारिया जी आपके आवास रादेंगी में आप चुपो जाएं दोनों सरकार जाने वाली है अरे बहुत समय है सरकार जाने वाली है वही सरकार किसे आने वाली है यागी साथ कुछ कहना चा रहे हैं अरे दूसरों के लिए सुन लीजे ना आजार शत्रा वाली को आपि अलने वाली है याजय को एिश्रा जे बोघगा लो अधार जी तना ना शुपीड़या ने करिए सुन तार्या जाने ड़िए लिजे दूसरों करेंडिर कार अनले आप लोग क्या कर रहे हैं आपकी सरकार रहती है तब फट्रों मचाते हैं एक ए मिश्रा जी शान तो चाहिए बहुत देर हो गई ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बहुत देर हो गई नहीं आप शांक क्या संगारी की बात कर रहे हैं क्या संगार अचा रहे हैं एके मिश्राजी वरिश पत्रकार के तौर पर बैटे हैं